जा रहा हूं 30 मार्च को, जिसके बाद में वोकैबुलरी का डर बिल्कुल खत्म हो जाने वाला है, जो कि आपके सिलेक्शन में मील का पत्थर साबित होगा। तो जुड़िएगा जरूर मेरे साथ में 30 मार्च सुबह 11 बजे, क्योंकि अब की बार मैं आपके लिए कुछ लेकर के आया हूं, कुछ स्पेशल, कुछ बड़ा, कुछ विशेष। तो जुड़िएगा जरूर 30 मार्च सुबह 11 बजे। नमस्कार दोस्तों, अगर आप सभी को भी लगता है वोकैबुलरी से डर, तो मैं आप सभी के लिए कुछ ऐसा करने जा रहा हूं 30 मार्च को, जिसके बाद में वोकैबुलरी का डर बिल्कुल खत्म हो जाने वाला है, जो कि आपके सिलेक्शन में मील का पत्थर साबित होगा। तो जुड़िएगा जरूर मेरे साथ में 30 मार्च सुबह 11 बजे, क्योंकि अब की बार मैं आपके लिए कुछ लेकर के आया हूं, कुछ स्पेशल, कुछ बड़ा, कुछ विशेष। तो जुड़िएगा जरूर 30 मार्च सुबह 11 बजे। नमस्कार दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर की और देखते हैं कि आज के करंट अफेयर में हम लोग क्या बेहतर से बेहतरीन सीख सकते हैं। तो एक बार पुनः आप सभी को गुड मॉर्निंग। और अब यहाँ से सेशन की शुरुआत किया जाएगा, हर क्वेश्चन को समझा जाएगा अपने ही अंदाज में, जिसके लिए हम और आप दोनों लोग मिल करके रोज सुबह 8 बजे प्रयत्न करते हैं कि भैया कुछ नया सीख लें, कुछ नया सीख लें। मुझे ये नहीं पता कि पूरे दिन के क्लास में आप क्या नया सीखते हैं, लेकिन मुझे ये जरूर पता है कि करंट अफेयर कोई भी फैकल्टी किसी भी चैनल पे कहीं भी पढ़ाता हो, आपको वो कुछ नया जरूर सिखा देता है। तो ये सारी चीज़ें मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मज़ेदार होती हैं। और इससे पहले कि मैं आपको कुछ सिखाऊं, पेट्रोल पी लूं। अब पानी रूपी पेट्रोल है ये, अब समझो इंजन स्टार्ट है। आज एक बात तुम लोग को और बताएं, बहुत दिनों बाद हम सुबह नहा करके आ गए, तो हमको लग रहा है नहा लेने में और न नहाने में डिफरेंस है क्या है यार। लग रहा है तुमको कि हम नहा लिए हैं, लेकिन हम आज वास्तव में नहा लिए। ऐसे हम सुबह 9 साढ़े 9 नहाते हैं जब करंट अफेयर पढ़ा के जाते हैं, लेकिन आज हम जल्दी उठ गए, पेड़ों में पानी देना था, दे दिए और फिर नहा लिए, तो लग रहा है क्या डिफरेंस आ गया है। लेकिन शायद वो तुम लोग को लग रहा हो कि नहीं आज आवाज में खनक है, हो सकता है वो 1.25 घंटा पहले जागने की वजह से, नहाने की वजह से शायद नहीं है। तो इधर उधर एक मिला हमसे पूछ रहा है, सर आप बीजेपी के हो ना? मतलब <clears throat> नहीं नहीं, हम डेमोक्रेटिक अलायंस के हैं, जो वो उधर जो बाइडन के साथ हैं। बीजेपी के साथ क्या मिलेगा, हम जो बाइडन के साथ हैं या हम उधर चाइना वाइना वालों के साथ हैं। नालायक कहीं का, बीजेपी कांग्रेस कर रहा है क्लास में। ये नहीं कि आके पढ़ लें, बीजेपी कांग्रेस कर रहे हैं। शुरुआत करते हैं आज के क्लास की और देखते हैं कि क्या रहेगा। जस्ट बी योरसेल्फ और आप जैसे हैं वही बने रहिए, मज़ेदार रहेगा। और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या रहेगा। तो ये रहा, एवरेडी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एवरेडी ये कंपनी 1896 में बनाई गई थी, समझ रहे हो। जो एवरेडी कंपनी है ये 1896 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। और अमेरिका में एक जगह है मेरे दोस्त, सेंट लुइस, ठीक है ना, सेंट लुइस नामक जगह पे इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। HQ जो है इसका हेडक्वार्टर जो है मेरे भाई, ये आपके अमेरिका में पड़ता है। और इसने अभी हाल ही में नीरज चोपड़ा, जो कि ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता है, नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इस कंपनी का एक बार स्लोगन रेलवे के पेपर में पूछा था, तो एवरेडी आपको जो कंपनी का स्लोगन है बड़ा अच्छा है, give me power give me red, ठीक है ना। क्या है इसका स्लोगन? गिव मी पावर, ठीक है, give me power give me red, give me red, ये है इसका स्लोगन। ये रेलवे के पेपर में, एनटीपीसी के पेपर में पूछ चुका है, give me power give me red. उसके अलावा नीरज चोपड़ा इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। हाल फिलहाल में अगर आप देखें तो बस ये दो तीन बातें याद रखना। 1896 स्थापना, यूएस की कंपनी है, यूएस के सेंट लुइस में ही इसकी हेडक्वार्टर है। और give me power give me red इसका वो है, क्या कहा जाता है, आपके स्लोगन है। अगर हम लोग नीरज चोपड़ा की बात करें तो नीरज चोपड़ा अपने जीवन में जो पहला इन्होंने जो इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था वो टाटा AIG का बनाया गया था। जब ये 7 अगस्त को ओलंपिक 2020 वाले में जब भाला फेंके थे तो उस समय मुझे याद है 19-20 की बात है, जब ये भाला फेंके थे तो उस समय इनको जो पहली कंपनी जिसने अपना ब्रांड एम्बेसडर इनको बनाया था टाटा AIG ने बनाया था। और ये क्वेश्चन SSC के पेपर में आया था कि नीरज चोपड़ा पहले किस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अब तो कई कंपनियों के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, जैसे बैंकिंग धोखाधड़ी के खिलाफ जागरूकता के लिए भी आपके ये बने हैं, नीरज चोपड़ा बने हैं। साथ ही एक लड़की को और याद रखना, आलिया भट्ट। आलिया भट्ट भारत में गुकी कंपनी की, जो गुची गुकी कंपनी नहीं होती, गुची कहो गुकी कहो, अलग अलग लोग अलग अलग प्रोनाउंसिएशन करते हैं, उसकी पहली ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर इंडिया की बनी है आलिया भट्ट। कैटरीना कैफ आपको पता है राडो की घड़ी के लिए बन गए हैं, तो प्यूमा के लिए मोहम्मद शमी, तो लेज के लिए महेंद्र सिंह धोनी, ये लोग अलग अलग चीजों के ब्रांड एम्बेसडर फिलहाल बने हुए हैं। फिलहाल हम लोग बात कर रहे थे आपके इसकी क्या कहा जाता है, बैटरी कंपनी एवरेडी की, जिसके बने हैं आपके नीरज चोपड़ा जी। कुछ और शुभमन गिल जो कि पंजाब के स्टेट आइकन है, कैटरीना कैफ सीएसके की ब्रांड एम्बेसडर है, Narendra Kumar Yadav fit India movement के, रणवीर सिंह बोट के, Hrithik Roshan RuPay prime volleyball league 3 के।
निम्न में से किसे 2024 के लिए प्रतिष्ठित एबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Norwegian Academy of Science and Letters. फिर से सुनो, Norwegian Academy of Science and Letters, ये नॉर्वे की बहुत ही प्रतिष्ठित संस्था है जो अपने देश के एक बहुत बड़े गणितज्ञ हुआ करते थे, Niels Henrik Abel. Niels Henrik Abel की याद में इसे शुरू है। अब जो ये नील हेनरिक एबल, ठीक है ना, नील हेनरिक एबल, ये जो हुए, इनका जो जन्म हुआ था 1802 में हुआ था। 1802 से जब 200 साल बीता, 200 साल बीता तो आ गया आपका 2002। तब नॉर्वे की शिक्षा मंत्रालय और Norwegian Academy of Science and Letters को ये याद आया कि यार गणित के क्षेत्र में कोई नोबेल पुरस्कार जैसा बड़ा पुरस्कार नहीं है। हिंदी का है, इंग्लिश का है, साइंस का है, केमिस्ट्री का है, मतलब आपके क्या कहा जाता है फिजिक्स का है, इकोनॉमिक्स का भी नोबेल है, लेकिन मैथ में ऐसा कोई बड़ा पुरस्कार नहीं है। तब इनकी याद में नॉर्वे ने क्या जोड़ा कि भैया हम देने जा रहे हैं एशिया नोबेल पुरस्कार, मैथमेटिक्स का नोबेल पुरस्कार। तो जब इनकी 200वीं जयंती थी, किसकी, आपके वो आपके क्या बोला जाता है, नील्स हेनरिक एबल, इनकी 200वीं जब जयंती थी तो उस अवसर पे 2002 में इसको स्टार्ट करने का विचार आया और पहली बार दिया गया 2003 में। और जिस व्यक्ति को पहली बार दिया गया उसका नाम था जीन पी सेरे, ठीक है ना, क्या नाम था, वैसे तुम लोग जेपी याद रखना, जेपी सेरे। जिस व्यक्ति को पहली बार दिया गया 2003 में वो जेन पी सेरे थे। अच्छा, गणित के क्षेत्र का इसको नोबेल कहा जाता है। और मुद्रा की अगर बात कर लें तो मुद्रा करीब 73,600 नॉर्वेजियन क्रोनर, नॉर्वेजियन क्रोनर नॉर्वे की क्या है, मुद्रा है, तो वो दिया गया। इस बार का दिया गया है मिसेल टेला ग्रैंड को। शकल से ही लग रहा है गणित लगा लगा के पागल हो गए हैं, तुम देख लो यही सब है गणित की स्थिति। अक्षय अवस्थी होते तो मैं पूछ देता भाई कहाँ है इतना टेंशन ले रहे हो। आजकल ऐसे पट्टी बांध के मुंबई इंडियन के वो कप्तान जो बने हैं, नहीं वो क्या उनको क्या क्या बोला जा रहा है सोशल मीडिया पे, वो भी पट्टी बांधे दौड़ते हैं बॉलिंग करने के लिए। कल सनराइजर हैदराबाद वाले इतना दौड़ा दौड़ा के मारे कि पट्टी वट्टी सब खुल गई, फिर रोहित शर्मा को ही कप्तानी थोड़ी देर के लिए करनी पड़ी थी। लेकिन खैर, तो ये है फ्रांस के गणितज्ञ मिशेल टेलाग्रैंड, जिनको मिला है एबल पुरस्कार 2024। अब आपकी जानकारी के लिए बता दें सर किस मुद्दे के लिए दिया गया भैया, प्रोबेबिलिटी थियरी, प्रायिकता। तुम लोग 11th 12th में जो लोग होगे या 9th 10th में भी प्रायिकता एक चैप्टर पढ़े होगे, probability theory and functional analysis. मुझे प्रोबेबिलिटी से बड़ा डर लगता था। प्रोबेबिलिटी में ऐसे रहता है कि एक सिक्के को 3 बार उछालेंगे तो हेड आने की कितनी बार प्रोबेबिलिटी है, या आपके पास 3 लाल शर्ट, 2 पैंट, काले पैंट और एक भूरी आपके शर्ट है, तो हफ्ते में आप इसको 2 दिन पहनते हैं लाल वाली को, तो इसको फिर अगली बार अगले हफ्ते में कई बार की प्रोबेबिलिटी, कुछ ऐसा टाइप का क्वेश्चन।
तो इनको जो दिया गया है वो प्रोबेबिलिटी थ्योरी, संभाव्यता सिद्धांत और फंक्शनल एनालिसिस के लिए दिया गया है, ठीक है ना, प्रोबेबिलिटी थ्योरी। और ये मतलब कि बहुत ही महान गणितज्ञ माने जाते हैं, ये भी बात याद रखना। आज तक जो गणित का नोबेल, जो एबल पुरस्कार है, मात्र एक महिला को 2003 से 2024 आ गया, मात्र एक महिला को दिया गया है 2019 में, कॉरेन उलेन बेक को, ठीक है ना, कॉरेन उलेन बेक को ये दिया गया है। ये लुइस कैफरेली जी को क्या किया गया है कि 2023 वाला सम्मानित किया गया है। और अब तो आपको एक ही नाम याद रखना है, मिशेल टैलान ग्रैंड। ऐसे तुम लोग याद रखना, बड़े टैलेंटेड हैं, टैलेंटेड, इतने में तुम्हारा काम हो जाएगा। गणित में आदमी टैलेंटेड है, फ्रांसीसी टैलेंटेड है गणित में, ऐसे याद रखोगे निश्चित तौर पे आपको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है ना। गणित में सबसे ज्यादा संभावना है कि फ्रांसीसी टैलेंटेड है, तो वो आपके लिए हो जाएगा। और पहले व्यक्ति का नाम भी याद रखना, जेपी सेरे, ठीक है। तुम्हारे कोई जेपी सर हो, हमारे तो हैं जयप्रकाश सर, तो क्योंकि नाम है जिस जिस व्यक्ति को पहली बार मिला था 2003 में, उसका नाम था जीन पियरे सेरे। तो जीन का जे ले लो, पियरे का पी ले लो, सेरे का सर ले लो, जेपी सर, ऐसे कर लो, काम हो जाएगा, ठीक है ना। हालांकि ये मेरे लिए जीएस के टीचर हैं जेपी सर, ऑफलाइन पढ़ाते हैं, बड़ा अच्छा हिस्ट्री पढ़ाते हैं। अगले पॉइंट पे आएंगे तो ये अन्य अवार्ड हैं जिनको आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। चलिए, अच्छा देखो, फ्रांस का ही सर्वोच्च नागरिक सम्मान इस शशि थरूर जी को मिला हुआ है। अगले क्वेश्चन पे, बसीरो दिया मायोफे को हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? मुझे ये नहीं पता कि तुमसे ये राष्ट्रपति पूछेगा कि नहीं, लेकिन अक्सर पेपर में मेरे लल्ला इसका आपसे राजधानी जरूर पूछ देता है। तो सेनेगल, सेनेगल के बसीरो दियोमाये फे ये नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। इनके बारे में बताएं, ये सेनेगल के अब तक के सबसे युवा निर्वाचित राष्ट्रपति हैं, सबसे युवा निर्वाचित राष्ट्रपति हैं। तो ये पहले पॉइंट लिख दें, सबसे युवा। दूसरी बात, ये जो सेनेगल देश पड़ता है सर, ये वेस्ट अफ्रीका में पड़ता है, पश्चिमी अफ्रीका में पड़ता है। तीसरी बात, ये सेनेगल की सर जनसंख्या जो है मुख्य रूप से मूंगफली पे इसका पूरा देश की इकोनॉमी टिकी हुई है। सेनेगल में सर 90% मुस्लिम रहते हैं सर, और करीब करीब 8% सर क्रिश्चियन रहते हैं, और 2% में सर अन्य अदर्स रहते हैं, ठीक है ना, अदर्स। और ये आपके क्रिश्चियन हैं। तो 90 ये सेनेगल है। सेनेगल की राजधानी बड़ा पूछता है, आप डकार या डाकर जो भी याद रखें, डकार याद रखें आपके लिए ज्यादा आसान होगा, ऑप्शन में आएगा आप कर ही ले जाएंगे। सेनेगल की राजधानी डकार, वेस्ट अफ्रीका में पड़ता है, मूंगफली यहाँ की आयात पर डिपेंडेंट है। सेनेगल के सबसे यंग एज के बसीरो दियोमायो फे को मिला है। अब देखो, अब हम लोग के गांव देहात वाले गांव, मम्मी पापा दादी दादा शादी खोजते हैं, हमारी बिटिया की शादी हो जाए। अब देखिए कितना बढ़िया एक लड़का ढूंढ के लाए, बसीरो दिया में फे को लाए हैं। अब देख लीजिए दादी जी लोग, अगर शादी वादी हो तो तय कर लीजिए, हैं। तो फोटो दिखाए लड़का की, आइए सर, ये राष्ट्रपति हैं। मजाक नहीं है, तुम लोग ऐसे ही कर लेते हो बाप नालायक कहेंगे। सर देख लीजिएगा अगर इंडिया में व्यवस्था हो तो। बसीरो दियोमाय फे बने सेनेगल के नए राष्ट्रपति। उसके अलावा आपको बता दें कि सबसे युवा राष्ट्रपति निर्वाचित राष्ट्रपति बने हैं और मूंगफली यहाँ का मेन फसल है। और एक बात, इनको ये जो बसीरो दियोमाय फे हैं, इन भाई साहब को सेनेगल में मिस्टर क्लीन कहा जाता है। इनका जो उपनाम है वो मिस्टर क्लीन है। उसके अलावा आपको बता दें, भारत में भी एक प्रधानमंत्री हुए हैं जिन्हें मिस्टर क्लीन कहा गया है। याद रखना, अगर भारत के रिस्पेक्ट में देखोगे तो राजीव गांधी जी, आदरणीय राजीव गांधी जी जो स्वर्गीय हैं, उन्हें ये कहा जाता है, ठीक है ना, आदरणीय राजीव गांधी जी, ये भारत में मिस्टर क्लीन को इनको कहा जाता है। तो ये हैं आपके बसीरो दियोमाय फे जो कि सेनेगल के राष्ट्रपति बने हैं। और ये मैकी सॉल का स्थान लेंगे, मैकी सॉल का स्थान लेंगे, ये बात याद रखना। सेनेगल को फ्रांस से स्वतंत्रता मिली थी। राजधानी डकार जरूर याद रखना, जब याद आवे मूंगफली छील के खा लेना, क्योंकि यहाँ की इकोनॉमी 40% प्लस मूंगफली के ऊपर ही डिपेंड करती है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का वेस्ट अफ्रीका में पड़ने वाला देश है सेनेगल। अगले पॉइंट पे आएंगे। अभी हाल फिलहाल में व्लादिमीर पुतिन भी पांचवी बार चुने गए हैं। उधर शेख हसीना पांचवी बार चुनी गई हैं। वान गेथिंग वेल्स के पहले अश्वेत नेता चुने गए हैं। प्रबोवो सुबियांतो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति, साइमन हैरिस आयरलैंड के प्रधानमंत्री, सबसे युवा भारतीय मूल के, लुइस मोंटेग्रो पुर्तगाल के प्रधानमंत्री। कहो तो यहां भी रिश्ता भिजवा देंगे आयरलैंड के प्रधानमंत्री। क्या लड़कों सही नहीं कह रहे हैं? चलो अगला नाम, अगले पॉइंट पे आते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट, अभय ठाकुर को हाल ही में किस देश में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तुमको एक बात बता दें, ये जितने राजदूत वाले क्वेश्चन आते हैं आपको 8 से 10 देश का राजदूत पढ़ के जाना है। अब आप कहोगे कौन से? एक तो वो जो पांचों वीटो पावर प्राप्त हैं, दूसरे चीन का, अब चीन तो मान लो उसी में हो गया, पाकिस्तान का, बांग्लादेश का, भूटान का, नेपाल का, और जो चर्चा में हो, जैसे कि अगर हम आपके इस समय बात करें तो अभी कल यूक्रेन, यूक्रेन हालांकि बहुत दिनों से चर्चा में है, हर्ष कुमार जैन यूक्रेन के हैं, वो राजदूत आपको याद करना चाहिए। रूस के पवन कुमार हैं आपके कपूर, पवन कपूर, उनको याद रखना चाहिए। चीन के प्रदीप कुमार रावत हैं, वो याद रखना चाहिए। और अमेरिका के एरिक गारसेटी हैं, ये याद रखना चाहिए। मतलब कुछ जब भी अगर तुमको लगे कि यार कितने राजदूत याद रखेंगे, ये बात तो मन में आती होगी ना, हम भी कभी कभी क्वेश्चन में राजदूत पढ़ा देते हैं। हमेशा याद रखना, भारत के पड़ोसी देश, पांचों वीटो पावर प्राप्त देश, पड़ोसी में भी सब नहीं, ठीक है ना, पांचों वीटो पावर प्राप्त देश और जो चर्चा में हो, ये 10-12 अगर आपको ध्यान रहेगा तो मैं लिख सकता हूं कि आपका काम हो जाएगा, ठीक है।
चलो अगले पॉइंट पे आते हैं। ए ऑप्शन तो म्यांमार के बने हैं। अब आ जाओ म्यांमार की बात करते हैं, थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देखते हैं। म्यांमार की अगर बात करें तो इसकी राजधानी 2005 में बनी थी न्यापीता, ठीक है ना, म्यांमार की राजधानी न्यापीता। वैसे आपको बता दें कि करीब 1989 तक हम लोग इसे किस नाम से जानते थे, बर्मा, बर्मा वगैरह कहते थे। फिर उसके बाद समय चेंज हुआ, हम इसे बर्मा जब हुआ करता था तब इसकी राजधानी को हम लोग रंगून कहा करते थे। फिर ये हुआ करते थे, फिर रंगून से राजधानी बदली 2005 में, अब वो न्यापीता ऐसे करके है ना, न्यापीता इसकी राजधानी है। और जो इसका नाम बर्मा हुआ करता था 1989, वो बदल के म्यांमार हुआ। ये पहले भारत का ही एक हिस्सा हुआ करता था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया अंग्रेजों के समय, और अंग्रेजों के समय ये बर्मा नाम से ही भारत से 1937 ईस्वी में अलग हुआ, ठीक है ना। तो ये भारत से 1937 में अंग्रेजों ने इसको अलग किया था। 1989 तक इसका नाम जो था बर्मा हुआ करता था, फिर म्यांमार हुआ। और जब बर्मा था तो यांगून या रंगून इसकी राजधानी हुआ करती थी। 2005 में इसकी राजधानी बदल करके न्यापीताव कर दिया गया। अपने सैन्य तख्ता पलट और राजनीतिक अस्थिरता के लिए बर्मा बड़ा फेमस रहता है, मतलब म्यांमार। और वर्तमान में इसके अभय ठाकुर जो कि सीनियर IFS अधिकारी हैं, 1992 बैच के, ये 1992 बैच के IFS foreign services के अधिकारी हैं, और ये बनाए गए हैं बर्मा में भारत के राजदूत, ठीक है ना। अमेरिका में कौन है? एरिक गारसेटी, वो जरूर याद रखना, ठीक है ना। हाँ वो बात याद रखना। अब इनको याद रखने के लिए एक गाना है ना, मेरे पिया गए रंगून वहां से किया है टेलीफोन। तो टेलीफोन इनको मत करिएगा, क्योंकि इनका टेलीफोन आया तो ऐसा काम होगा कि पूरा परिवार एक पैर पे खड़ा हो जाएगा, अरे बाप रे बाप क्या हो गया, कहाँ ठाकुर जी फोन कर दिए, ठीक है ना। तो इसलिए कोशिश करिएगा। तो अभय कुमार वरिष्ठ अधिकारी हैं। और फिर से मैंने कहा, अच्छा ये पूछा भी जा सकता है, क्यों? क्योंकि इस बार की G20 के दौरान ये सहायक शेरपा के रूप में भी कार्य किया था, ठीक है ना, सहायक शेरपा, तो इनका पूछ सकता है। चलो अगले पॉइंट में आते हैं, अगले पॉइंट में आते हैं। तो ये सब देख लो, विनय कुमार रूस के नए बन गए हैं, ठीक है ना। पवन जो है वो हट गए हैं, हमने आपको बताया था, मेरे मुंह से पवन कपूर निकला था, लेकिन पवन कपूर जो है वो हट गए हैं, उनकी जगह विनय कुमार हो गए हैं। चीन का तो जरूर याद रखना कि वो प्रदीप कुमार रावत, अमेरिका का याद रखना एरिक गारसेटी, और ये कुछ नए लोग। अगला 27 मार्च को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? एक्चुअली मैं आपको बताऊं, एक संस्था है इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट, ठीक है ना, international theatre institute. International theatre institute ने 1962 की बात है, 1962 में थिएटर ऑफ नेशंस एक सीजन की शुरुआत की थी। 1962 में इंटरनेशनल आपके थिएटर इंस्टीट्यूट ने थिएटर ऑफ नेशंस नाम से, ये थिएटर of Nations. Theatre of Nations नाम से क्या शुरुआत किया था? एक सीरीज की शुरुआत की थी। थिएटर ऑफ नेशंस नाम से एक सीजन की शुरुआत की थी 1962 में। जिस दिन इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूशन ने, संस्थान ने यह शुरू किया था, वो दिन था 27 मार्च का। और तब से ही 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। किसकी याद में? थिएटर ऑफ नेशंस सीजन शुरू करने की याद में। और अगर हम लोग बात करें कि सर इसकी स्थापना कब हुई थी, तो हमारी आज़ादी के ठीक एक साल बाद आईटीआई की स्थापना हुई थी 1948 में। हेडक्वार्टर इसका पड़ता है पेरिस में। और इसी पेरिस में 1962 में जब थिएटर ऑफ नेशंस सीजन की शुरुआत हुई, तो उसकी याद में, सीजन की शुरुआत, उसी की याद में हम लोग विश्व रंगमंच दिवस मनाते हैं, ठीक है ना, विश्व रंगमंच दिवस मनाते हैं। इस बार जो हमने विश्व रंगमंच दिवस मनाया है वो है 62वां, ठीक है ना, 62वां रंगमंच दिवस इस बार हम लोगों ने सेलिब्रेट किया है। तो क्या बोल रहे भैया, तुम खुश हो ये दुखी है, इसको याद नहीं हुआ, काहे रो रहा है, इसको चाय वाय पिलाओ। हाँ चाय तो रखी है, लो पी लो, नहीं पीना तो मत पियो, हम पी लेते हैं। ये चीज रहा, ठीक है। अगले पॉइंट पे आते हैं, तो ये आपको याद रखेगा, पहली बार 27 मई 1962 को मनाया गया, क्योंकि जैसे तुम लोग सीरीज देखते हो ना कि फैमिली मैन, मिर्जापुर, तो ऐसे जो पहला कोई दुनिया का सीरीज या सीजन शुरू हुआ था वो थिएटर ऑफ नेशन शुरू हुआ था। तो अब जब जब भी दुनिया में तुम भारत में या कहीं भी कोई सीजन कोई सीरीज देखना, इसे लैपटॉप लेके कुछ लेके इसे कर रहे हो, तो जरूर याद रखना थिएटर ऑफ नेशंस का नाम, और इसको याद रखना, इसको याद करना। उसके बाद जैसे नहीं होता कि पूजा के पहले गणेश जी की पूजा होगी तो पहले ये याद कर लेना, फिर कोई सीरीज देखना, याद रहेगा भैया, ठीक है। और हर बार का जो किया जाता है वो एक अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है। इस बार जो जान फासे 2023 के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, उनके द्वारा लिखवाया जाता है एक संदेश हर बार विश्व रंगमंच दिवस पे। तो इस बार जो जान फासे जी हैं उन्होंने इसको लिखा है, ठीक है ना। अब पहली बार 1962 में जो संदेश लिखे थे वो जीन कोकोट्यू लिखे थे, ये स्टैटिक का पोर्शन हो गया। इस बार जो 2023 वाले का लिखे हैं वो जान फासे, इन्हीं को नोबेल पुरस्कार मिला है ना 2023 वाला। चलिए अगले पे आ जाते हैं। तो ठीक है, अंतरराष्ट्रीय संगीत महिला दिवस, सर ये थोड़ा सा 28 मार्च को आ जाए क्या? लड़कियों कुछ संगीत की व्यवस्था की जाए बेटा। देखो भैया कुछ बजाओ जा लो तुम लोग एकदम धनाधन धनाधन, तुम्हारे नाम पे हम बजा दें क्या? ठीक है। तो ये विश्व महिला अंतरराष्ट्रीय संगीत महिला दिवस संगीत महिला दिवस से याद आया, आजकल एक वो रील उल में एक लड़की बड़ा फेमस हुई है। कल हम घर से होली पे लौटे तो वो ऐसे ऐसे करके कुछ नाच रही थी, रील में चल रहा था कि वायरल गर्ल। अरे नाचो चो मत, पढ़ लो, नहीं जीवन ऐसा नचाएगा ना, ऐसा नचाएगा ना कि जिंदगी भर किचन से सोफा सेट, सोफा सेट से बाथरूम, बाथरूम से फिर किचन, किचन से पेड़ में पानी देते हो, इतने में मतलब 4 रूम 5 रूम में घूमता रह जाएगा जीवन, ठीक है ना। तो वो नाच रही हो, बड़े बाप की बिटिया होंगी, हम लोग को संघर्ष करना है। हो सकता है ना भी हो, कोई गारंटी थोड़ी। आज 400 रुपए का टी शर्ट टॉप खरीद ली, जाकर इसे इसे दो बार इसे इसे कर दी, आ गया। सोशल मीडिया है, वायरल गर्ल, खाक गर्ल, ऐसी कौन सी बात है भाई, काहे का वायरल गर्ल। ऐसा होता किरण बेदी जी जैसा काम होता, मदर टेरेसा जैसा काम होता तो बिल्कुल सम्मान के लायक। नाच दिया उसमें अब बढ़ावा हम ही आप देते हैं, समझ रहे हो। तो अंतर्राष्ट्रीय संगीत महिला दिवस 28 मार्च को मनाया जा रहा है और इस दिन महिलाओं को सम्मानित करने के लिए, उनके संगीत के महत्व को सम्मान दिलाने के लिए यह दिन मनाया जाता है, ठीक है ना, संगीत के महत्व को सम्मान देने के लिए। तो ये बात आप याद रखिएगा। और मार्च महीने में मनाने का निर्णय लिया गया क्योंकि मार्च में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है। 8 मार्च को हम लोग लेके नहीं झंडा बैनर निकल लेते हैं कि आज महिलाओं को सम्मान देना है, ठीक है। तो अन्य दिवस ये हैं आपके सामने। इसमें जो एग्जाम में आपके लिए ज्यादा आता है वो ये वाला खूब पूछता है, इसलिए इन चाचा को दोहरा लीजिएगा। एक इन्हें भी पकड़े ही रहता है, ठीक है ना। 7 अप्रैल विश्व स्वास्थ्य दिवस, बाकी तो ठीक है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस एक आध बार आ गया होगा तो आ गया होगा, नहीं तो यही, ठीक है ना। चलिए आपके अगले पॉइंट पे आते हैं। स्वामी स्मरणानंद, ठीक है ना, स्मरणानंद महाराज रामकृष्ण मिशन के कौन से अध्यक्ष थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? अगर हम स्वामी स्मरणानंद महाराज की बात की जाए तो ये 2017 में, ये 2017 ईस्वी में आपके जो रामकृष्ण मिशन है उसके अध्यक्ष बने थे। रामकृष्ण मिशन हेडक्वार्टर अगर रामकृष्ण मिशन की बात की जाए तो बेलूर में है, कलकत्ता में है। राम में अध्यक्ष बने थे और ये अध्यक्ष थे 16वें। 95 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। रामकृष्ण मिशन की बात की जाए तो 1897 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी नरेंद्रनाथ दत्त ने, ठीक है ना, नरेंद्रनाथ दत्त जी ने इसकी स्थापना की थी। अब कई लोग रो मारेंगे, अरे सर कहाँ नरेंद्रनाथ दत्त किए थे, इनकी स्थापना तो स्वामी विवेकानंद किए थे ना। हाँ तो या करके लिख लो स्वामी विवेकानंद जी। और डोनाल्ड ट्रंप आया था तो विवेकानंद जी का नाम क्या लिया था?
याद है जब डोनाल्ड ट्रंप इंडिया आया था तो स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है ना, विवेकानंद जी ने स्थापना किया था। किसकी याद में किया था? तो गदाधर चट्टोपाध्याय की याद में किया था, ठीक है ना, गदाधर चट्टोपाध्याय, ठीक है ना, चट्टोपाध्याय जी, ठीक है ना, गदाधर चट्टोपाध्याय जी की याद में। अब कुछ लोग कहेंगे गुरुजी फिर गलत, गदाधर चट्टोपाध्याय जी की याद में कहां किया था? ये तो रामकृष्ण परमहंस जी अपने गुरु की याद में किया था। अरे तो रामकृष्ण परमहंस जी का ही ओरिजिनल नाम है गदाधर चट्टोपाध्याय, ठीक है ना, रामकृष्ण परमहंस जी का ही। ये आपके एसएससी, सीजीएल और रेलवे का क्वेश्चन रहा है कि विवेकानंद जी के गुरु का ओरिजिनल नाम क्या था। ओरिजिनल नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था। मजेदार बात आपको बताते हैं, जब ये 23 साल के थे गदाधर चट्टोपाध्याय जी या रामकृष्ण परमहंस जी, 23 साल की एज में इनकी शादी कर दी गई थी 5 साल की लड़की से। कभी पढ़ो बड़ा मजा आएगा। तो फिर इनको लगा अरे बेचारी छोटी सी बिटिया, इसको हमको पालना है, जबकि वो 5 साल की लड़की इनकी वाइफ थी और ये उस समय 23 साल के थे। फिर ये काली जी के बहुत बड़े भक्त माने जाते थे। इनके गले में कुछ प्रॉब्लम हुआ था, इस वजह से थोड़ा इनका देहांत जल्दी हो गया था, लेकिन स्वामी विवेकानंद जी के ये गुरु थे। तो स्वामी विवेकानंद जी इनके याद में कलकत्ता में बेलूर मठ और ये आपके क्या कहा जाता है 1897 में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। तो ये भी याद रखेंगे। फिलहाल हम लोग स्टैटिक की तरफ मुड़ गए। स्वामी श्रमणानंद महाराज रामकृष्ण मिशन के 16वें अध्यक्ष थे जिनका निधन हुआ है, ठीक है, 16वें अध्यक्ष थे जिनका निधन हुआ है। 95 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए तो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। फिलहाल कुछ अन्य आपके स्क्रीन पे हैं जिनको आप दोहरा सकते हैं, जैसे मनोहर जोशी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष, के होयसला क्रिकेटर, पंकज उधास गजल गायक, कुमार साहनी फिल्म मेकर, शफीकुर रहमान बर्क राजनेता, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। निम्न में से किस शहर में सेना कमांडरों का सम्मेलन 2024 का आयोजन किया जा रहा है? ये आज 28 तारीख है ना, हाँ, तो सर ये 28 मार्च को शुरू हो रहा है और सर यहां से लेकर के 2 अप्रैल तक चलेगा। अब 2 अप्रैल की अगर हम लोग बात कर लें तो इस दिन जो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं वह इसको संबोधित करेंगे। हाइब्रिड मोड में यह बैठक हो रही है, नई दिल्ली में हो रही है। हाइब्रिड मोड में बैठक हो रही है नई दिल्ली में। इसमें सेना से संबंधित परिवार के उनके लोग, उनके लिए कल्याणकारी योजनाएं, उनके लिए वित्तीय स्थिरता लाने के लिए यह बैठक हो रही है कि कैसे सेना के कर्मचारी और सेना से जुड़े कर्मचारियों के परिवारजनों के लिए कल्याणकारी योजनाएं लाई जाएं, उनको वित्तीय स्थिरता दिया जाए, इसके लिए यह बैठक हो रही है, जिसको कि राजनाथ सिंह जी भी 2 अप्रैल 2024 को संबोधित करेंगे। फिलहाल ये हाइब्रिड मोड में हो रही है, नई दिल्ली में हो रही है। सारे सेना के अधिकारी जुट गए हैं कि कैसे सेना के परिवारों को के लिए कल्याणकारी योजनाएं लाई जाएं। अच्छा, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब विधायक या सांसद की सैलरी बढ़ानी होती है तो विधायक सांसद की ही बैठक हो जाती है। जब बड़े अधिकारियों की बैठक सैलरी बढ़ानी होती है तो मतलब मंत्री नेता बड़े अधिकारी बैठ जाते हैं। जब सेना के परिवार की वित्तीय स्थिति को देखा जाना है तो सेना के हमारे गणमान्य अधिकारी लोग बैठ जाते हैं। तो जब आम आदमी की बारी आती है तो कोई दूसरा क्यों बैठता है? समाज के ही 10 आम नागरिकों को बुला लेना चाहिए। अब वहां पे लोग तर्क देंगे कि वो सर आम नागरिक ही विधायक सांसद चुनते हैं। थोड़ा सा प्रक्रिया में बदलाव लाइए ना। जैसे भारत पाकिस्तान के बंटवारे के समय यह कहा गया कि जो विदेशी रेडक्लिफ और ये लोग कभी जो भारत नहीं आए वो बंटवारा किए भारत पाकिस्तान की सीमा का, तो आज तक विवाद है। जो व्यक्ति कभी विधायक सांसद दो पीढ़ी से गरीबी ही ना देखा हो, वो अगर गरीबों के लिए कोई नियम बनाएगा वो कहां से अच्छा बना पाएगा? पॉइंट समझ रहे हो ना? और पार्टी राजनीतिक कोई भी हो, आप समझिएगा बेसिक नीड क्या है हम लोगों की। हमको कितना एसी पे सब्सिडी का लाभ है या हमको किस चीज पे लाभ है? अरे चावल, दाल, गेहूं, मकान, ईंटा, सीमेंट, दवा, इन पे लाभ है, ये बात होना चाहिए। खैर अब इन चीजों पे लोग ध्यान से सोचते नहीं है। रेड क्लिफ को याद कर लेंगे कि जो कभी भारत नहीं आया, भारत पाकिस्तान की सीमा बांट दिया था। तो ऐसे ही जो गरीबी देखा नहीं वो क्या मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास या गरीबों के बारे में सोच पाएगा ठीक से। खैर तो खैर सेना कमांडरों के, और ये अच्छी बैठक और इसको तो मैं भी सपोर्ट करूंगा यार, अपने देश की सेना जो है ना वो है तो हम लोग हैं। फिलहाल क्वेश्चन ये था कि सेना कमांडरों की बैठक कहां हो रही है? नई दिल्ली में हो रही है, अपने परिवारजनों के कल्याण के लिए हो रही है, उनके लिए वित्तीय योजनाएं लाने के लिए हो रही है और अच्छी हो रही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है। अगले पे आइएगा। तो अगला देखते हैं, 26 मार्च 2023 को 24 को किस देश का 54वां राष्ट्रीय दिवस मनाया गया? बताइएगा किस देश का 54वां राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है 26 मार्च 2024 को? देखो 26 मार्च 2024 को जो राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है, आप आंसर करके बताइएगा किस देश का दिवस मनाया गया है। <clears throat> नहीं अरे चाय नहीं पियेंगे यार, रख दो, अब तुम्हारा मन है तो रख दो, मना थोड़ी करने जा रहे हैं। अरे उसके ऊपर क्यों रख रहे हो भाई? देखा ई गड़बड़ कहीं के। खैर <laughs> ले लो। बताओ भैया क्या है? 26 मार्च 2024 को 54वां राष्ट्रीय दिवस मनाया है बांग्लादेश ने। बांग्लादेश के साथ सर हम लोग संप्रीति नाम से भी एक्सरसाइज कर लेते हैं। सर हम लोग मिलन में भी बांग्लादेश से मिलन अभी आधा अधूरा है। सर बांग्लादेश के साथ बोंगो सागर जैसा हम लोग क्या करते हैं भी सैन्य अभ्यास कर लेते हैं, ठीक है ना। तो ठीक है, तो ये सब खैर आपकी जानकारी के लिए बताएं, कुछ तुम लोग को बड़ा इंटरेस्टिंग बता रहे हैं। बात है 15 मई, देखो पाकिस्तान की स्थिति क्या है ऐसे, इधर में एक सेकेंड आ जाओ, ये देखो ये इधर में जो पाकिस्तान था और एक इधर, इसको हम लोग कहते थे पश्चिमी पाकिस्तान और इसको कहा जाता है पूर्वी पाकिस्तान। जब बंटवारा हुआ था, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान में कभी पटा नहीं। ये हम लोग के जो बांग्लादेश नॉर्थ ईस्ट साइड पड़ता है वो पूर्वी था। फिर एक बार क्या हुआ, 1970 में यहां पे चुनाव हुआ। ध्यान से सुनना, 1970 में जब यहां चुनाव हुआ तो यहां की एक पार्टी थी आवामी लीग, शेख मुजीबुर रहमान की। आवामी लीग जो कि शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी थी, समझिए, तो इसने जीत दर्ज की। लेकिन पूर्वी पाकिस्तान वालों को यह लगता था कि पश्चिमी वालों को कि पूर्वी वाले सही नहीं हैं, तो पूर्वी पाकिस्तान में उथल पुथल होने लगी। इस बीच में यहां पे पूर्वी पाकिस्तान में मुक्ति वाहिनी नाम से एक सेना का भी गठन हो गया। मुक्ति वाहिनी को मत, और ये भारत तो डिस्टर्ब था ही, मुक्ति वाहिनी ने भारत से गुहार लगाई। यहां पे पश्चिमी पाकिस्तान ने एक ऑपरेशन चलाया था, जिस ऑपरेशन को हम लोग कहते हैं ऑपरेशन सर्चलाइट। यहां पे पश्चिमी पाकिस्तान ने ऑपरेशन सर्चलाइट चलाया। ये सब 1971 में हो रहा है। अब देखो नाम सुनना, ये काम आएंगे तुमको। ऑपरेशन सर्चलाइट चलाया कि हमारे पश्चिमी पाकिस्तान के खिलाफ कौन कौन है। ऐसे स्थिति में यहां के मासूमों के साथ, अल्पसंख्यक हिंदुओं के साथ और कुछ मुस्लिम परिवारों के साथ बहुत अन्याय हुआ। वो पूर्वी पाकिस्तान छोड़ करके भारत की तरफ भागे, खास करके असम, बांग्लादेश इन साइड आए इस ऑपरेशन सर्चलाइट की वजह से। फिर भारत से मदद मांगे। भारत ने मदद करने के लिए जो पूर्वी पाकिस्तान के लिए एक ऑपरेशन चलाया 15 मई को, ऑपरेशन जैकपॉट। अब भारत ने कौन सा ऑपरेशन चलाया 15 मई को? Operation jackpot. और इस ऑपरेशन जैकपॉट के तहत, ये सब तुम लोग नाम बहुत कम सुने होंगे, एक आध बार मन में आ जाता है तो बोल देता हूं। तो ऑपरेशन जैकपॉट के तहत भारत ने मुक्ति वाहिनी सेना को ट्रेनिंग दिया। ये भारत 15 मई आपके 1971 में किया था। 15 मई 1971 को ऑपरेशन जैकपॉट भारत ने चलाया पूर्वी पाकिस्तान में। इन लोग को ट्रेनिंग वगैरह दिया और उसके बाद भारत और आवामी लीग की सेना मिलकर के लड़ी पश्चिम पाकिस्तान की सेना से। फिर क्या था, बाकी का इतिहास है। भारत ने करीब 3 दिसंबर 1971 को, 3 दिसंबर 1971 को हमला किया। यह युद्ध करीब करीब 13 दिन चला और फाइनली 17 दिसंबर को पाकिस्तान के 1971 में करीब करीब 93,000 सैनिकों ने घुटने टेक दिए भारतीय सेना के आगे।
13 दिन युद्ध चलने के बाद फिर ये बांग्लादेश एक नया राष्ट्र बन गया। और आगे चल के बांग्लादेश को मार्च में वहां के जो राष्ट्रपिता रहे शेख मुजीबुर रहमान, उन्होंने बाकायदे उसकी स्थापना वगैरह का घोषणा वगैरह किया। तो ये बांग्लादेश, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि ऑपरेशन सर्चलाइट क्या है, ऑपरेशन जैकपॉट क्या है, ये सारी चीजें कभी एग्जाम में पूछ देता है तो फिर आता ही नहीं है, ठीक है ना। फिर ये जो पूर्वी पाकिस्तान था वही आज बांग्लादेश हो गया है, वही आज बांग्लादेश हो गया है। तो ये आपको याद रखना होगा। तो ये 26 मार्च 2024 को मनाया गया बांग्लादेश का 54वां राष्ट्रीय दिवस। चूंकि हम लोग 17 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान को हराए थे, तो मुक्ति वाहिनी सेना और भारतीय सेना मिलके विजय दिवस भी इस दिन सेलिब्रेट करती है। और लेकिन इतना कुछ अच्छे संबंध होने के बावजूद भी भारत और बांग्लादेश के बीच में तीस्ता जल विवाद आज तक मतलब कि सुलझा नहीं, ठीक है ना। तीस्ता जल विवाद आजकल बांग्लादेश थोड़ा प्रभाव में ज्यादा रहता है चाइना के, समझ रहे हो। तीस्ता जल विवाद आज तक बांग्लादेश से, हालांकि भारत और बांग्लादेश के बीच में मिताली एक्सप्रेस और ये मिताली एक्सप्रेस चलती है और 2-3 एक्सप्रेस चलती है, मेरे नाम दिमाग से वो मिस हो रहा है, वो चलती हैं। तो ये सारी आपको याद रखना होगा, तो थोड़ा सा मतलब कि नंबर मिलने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है ना। वही होता है, जिसको आप सिखाओगे वही पे सर पे चढ़ के नाचेगा। और अगर वर्तमान में इसका कोई बड़ा एग्जाम्पल, मैं भी कभी कभी ये झेलता हूं। मैं तुम्हें बताऊं, मैंने एक दो लोगों को बहुत ज्यादा अपने ही मतलब मुद्दों में बड़ा सपोर्ट किया, आज कई बार झेलना पड़ जाता है। रोहित शर्मा ने उनको, हार्दिक पांड्या को टीम इंडिया में लाने के लिए बड़ा सपोर्ट किया था, झेलना पड़ जाता है। इन मुद्दों पे कभी कभी चाणक्य की नीति अपनाया करो, मदद उतना ही करो कि अगला जी पाए, खा पाए, सम्मान पूर्वक रह पाए। इतनी मदद मत करो कि वो बड़ा आदमी बन जाए, ठीक है, उसको रहने दो। कुछ चीजें कठोर होती हैं लेकिन होती हैं, और कुछ निर्णय लेने पड़ते हैं लाइफ में। जिसको आज तुम चॉकलेट, बुके, खाना, रेस्टोरेंट, ड्रेस खरीद के दे रहे हो या दे रही हो ना, कल देख लेना जब पलटेगा ना तो कहीं घुटना के बल बैठ के रोने के अलावा कुछ मिलेगा नहीं तुमको। इसीलिए मत करो जो अभी मेरी बात हो सकता है एक मिनट के लिए आई बात गई बात हो जाए, लेकिन बहुत तुम्हारे लिए मतलब क्या कहूं, डेप्थ की बात कह रहा हूं। मत करो तीन तूफान, ठीक है ना। मिताली एक्सप्रेस, बंधन एक्सप्रेस और मैत्री एक्सप्रेस, बिल्कुल दोस्त, ठीक है ना। तो वही है पाकिस्तान और क्या। चलो अगले पॉइंट पे आते हैं, अगले पॉइंट पे आते हैं, देखते हैं क्या अगला पॉइंट बनेगा। तो ये हो गया। अब आज के बाद ना ऑपरेशन जैकपॉट भूलना है ना ऑपरेशन सर्चलाइट भूलना है। निम्न में से किस उच्च न्यायालय ने मदरसा शिक्षा अधिनियम को समाप्त कर दिया?
मदरसा शिक्षा अधिनियम को समाप्त करने की जरूरत क्या पड़ी? जरूरत यह पड़ी कि आज से 2-3 महीने पहले की बात है, उत्तर प्रदेश सरकार ने यह चेक किया कि भारत में, उत्तर प्रदेश में कितने रजिस्टर्ड मदरसे हैं जिनकी मदद की जानी चाहिए। और इस क्रम में उत्तर प्रदेश सरकार के पैर के नीचे से जमीन तब खिसक गई जब उनको पता चला कि हमारे सरकारी रजिस्टर में कुछ ही हजार हैं और ऐसे अवैध रूप से 20-30 हजार मदरसे चल रहे हैं, जहां के एजुकेशन लेवल, जहां की बुक्स मुस्लिम गरीब बच्चों को वो शिक्षा शायद नहीं दे पा रहे हैं जिससे कि वो आगे चल के अच्छी तालीम हासिल करके रोजगार पा सकें। तो जो रजिस्टर्ड मदरसे हैं उनके साथ कुछ नहीं हुआ है, पहली बात। जो रजिस्टर्ड नहीं है, गवर्नमेंट की नजर में नहीं है, चोरी छुपके से चल रहे थे, विदेशों से फंड पा करके चल रहे थे, जिसकी जांच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एसआईटी का गठन किया था, वो पकड़ में आए हैं। तब मदरसा शिक्षा अधिनियम को थोड़ा कड़ा करने की जरूरत उत्तर प्रदेश सरकार को महसूस हुई और तब मदरसा शिक्षा अधिनियम को समाप्त किया इलाहाबाद हाई कोर्ट ने या प्रयागराज हाई कोर्ट ने, ठीक है ना। विवेक चौधरी और सुभाष विद्यार्थी नामक जजों ने, जो कि डबल बेंच थी, इन्होंने इसको समाप्त किया है, ठीक है ना। कि ये जो अच्छा, अगर मदरसा के इतिहास की हम लोग बात कर दे तो भारत में प्रथम मदरसा इल्तुतमिश ने, ठीक है ना, भारत में प्रथम मदरसा इल्तुतमिश ने बसाया था, बनाया था, और उसका नाम था मदरसा ए मुइज्जी। मदरसा ए मुइज्जी, ये इल्तुतमिश के द्वारा भारत का प्रथम मदरसा, ठीक है ना, इल्तुतमिश द्वारा प्रथम मदरसा, भारत का ये प्रथम मदरसा है। तो फिलहाल ये अपडेट है और इस चीज को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मदरसा शिक्षा अधिनियम 2004 को असंवैधानिक करार दिया है, ठीक है ना, असंवैधानिक करार दिया है कि ये ठीक नहीं है, क्योंकि यहां बच्चों को, मतलब जो अनरजिस्टर्ड थे, जिनको ना उत्तर प्रदेश सरकार की लिस्ट में है ना उनकी बुक्स इन बच्चों को ऐसी साइंटिफिक या कुछ अच्छी शिक्षा दे पा रहे थे, तो हुआ कि इन बच्चों को सरकारी स्कूल में डाला जाए, इनको अच्छे से पढ़ाया जाए, और जो अवैध रूप से चल रहे हैं, विदेशों से फंडिंग पाके चल रहे हैं, उनको रोका जाए, और जो रजिस्टर्ड मदरसे हैं वो चलेंगे, जैसे चल रहे थे उसी तरह चलेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो ये जज का नाम है न्यायमूर्ति विवेक चौधरी जी और न्यायमूर्ति सुभाष विद्यार्थी जी, ठीक है ना। तो ये बात आपको याद रखेंगे। अगले पॉइंट पे आएंगे, अगले पॉइंट पे आते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या किया जाएगा। तो अच्छा, हाई कोर्ट की अगर हम लोग बात कर लें तो जो हाई कोर्ट से रिलेटेड 5 आर्टिकल 4 आर्टिकल बताऊंगा, अगर रटे रहोगे एक नंबर मिल जाएगा। सबसे पहले पूछता है हाई कोर्ट किस संविधान के भाग में आता है, भाग 6 में आता है। किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक आता है, 224 से लेके 232 तक इसका जिक्र हमें मिलता है। High court किस आर्टिकल में हाई कोर्ट जजों के ट्रांसफर की जिक्र है? तो हाई कोर्ट जजों का ट्रांसफर आपके 222 में है। 215 में हाई कोर्ट को अभिलेख न्यायालय घोषित किया गया है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। जैसे सुप्रीम कोर्ट की अगर बात करें तो आर्टिकल 129 में supreme court court of record है, और ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड न्यायालय, ठीक है ना, ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है 215 में। उसके अलावा आपको 226 आर्टिकल याद रखना चाहिए हाई कोर्ट से संबंधित। हाई कोर्ट इसके अंतर्गत क्या करती है? रीट जारी करती है। और एक याद रखना चाहिए आर्टिकल 231। आर्टिकल 231 इसलिए दो या दो से अधिक राज्य या यूनियन, दो या दो से अधिक राज्य या यूनियन टेरिटरी के लिए एक हाई कोर्ट। इसका मतलब समझ रहे हो, जैसे हरियाणा और पंजाब दोनों के लिए कौन है हाई कोर्ट? चंडीगढ़। तो वो आर्टिकल 231 में मेंशन है, दो या दो से हर राज्य के पास एक हाई कोर्ट होगा, ऐसा आर्टिकल 214 में लिखा है। और जहां नहीं होगा वहां के लिए एक अलग से बनाया जाएगा, तो ये आप जारी करेंगे, ठीक है ना, याद रखिएगा। हाँ अच्छा, अगर यही सुप्रीम कोर्ट के रीट जारी करने की बात होती तो आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा विस्तारित पावर होता है हाई कोर्ट का रीट जारी करने के मैटर में। हाई कोर्ट के पास ज्यादा पावर है रीट के मैटर में, ये बात भी थोड़ा सा याद रखना। तो मैं विश्वास के साथ कहता हूं, अगर तुम लोगों को ये दो चार आर्टिकल याद है ना, तो हाई कोर्ट वाला तुम लोग को नंबर मिल जाएगा जो पेपर में है, ठीक है। चलो अगले पॉइंट पे आते हैं और देखते हैं अगला पॉइंट क्या रहेगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बहुत जल्द 2 ही 3 दिनों में हम लोगों का एक चैनल है रेलवे, ठीक है ना, रेलवे अड्डा 247, रेलवे अड्डा 24/7, इसके ऊपर भी मैं 9 बजे से लेकर के 9 से 10 या 9:30 9:45 मैं क्लास लूंगा 2 ही 3 दिनों में। अब यहां पे आप क्या पढ़ाएंगे सर? यहां पे मैं पढ़ाऊंगा रेलवे का जीके और प्लस करंट अफेयर रेलवे के लिए, ठीक है ना, करंट अफेयर रेलवे के लिए। तो जो रेलवे का जीके जीएस है वो और करंट अफेयर रेलवे के लिए मैं सुबह 9 बजे रेलवे अड्डा 24/7, चैनल का नाम क्या है सर? रेलवे अड्डा 24/7, इस पे पढ़ाना शुरू करने वाला हूं, लेकिन अभी नहीं, I hope 1 तारीख या 2 तारीख से, ठीक है ना, 1 या 2 तारीख से। बस ये आपकी जानकारी के लिए मैंने बता दिया कि भैया रेलवे आरपीएफ ये सब की वैकेंसी है, थोड़ा उसका रेलवे का बड़ा अपना अलग इतिहास है, रेलवे के 2-4 क्वेश्चन, अब उसमें पशुपालन, कृषि, ये सब के क्वेश्चन रेलवे में खूब आते हैं, mechanical engineering, electrical, light, signal, ITI, fitter, ये सब वाले रहते हैं ना रेलवे के अलग से, तो उसको तो कवर करना पड़ेगा। चलिए अगले पॉइंट पे आएंगे।
निम्न में से किसे 29वें देवी शंकर अवस्थी सम्मान से सम्मानित किया गया है? अगर हम लोग बात करें देवी शंकर अवस्थी, ये उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसकी आयु 45 वर्ष या 45 वर्ष से कम हो। इस बार बहुत बड़े आलोचक हैं, साहित्य आलोचक हैं निशांत जी। इन्होंने कविता पाठक आलोचना नामक एक इनकी जो कृति है, इनकी जो रचना है वो कविता पाठक आलोचना, ठीक है ना, कविता पाठक आलोचना, ठीक है ना, आलोचना, इसके लिए इन्हें दिया गया है देवी शंकर अवस्थी सम्मान, ठीक है, निशांत जी को। ये हमेशा 45 वर्ष से कम उम्र के साहित्यिक कवि आलोचक को दिया जाता है। तो ये है आपके निशांत जी जिनको 29वां देवी शंकर अवार्ड दिया गया है। सबसे पहली बार ये 1995 में दिया गया था। इसका जो फर्स्ट अवार्ड था वो 1995, इसका मतलब जिसका डेट ऑफ बर्थ 1995 29 साल का हो गया, ऐसे भी जोड़ लो, ठीक है ना। साहित्य आलोचक हैं, मध्य प्रदेश से हैं, अच्छा लिखते हैं और इनकी किताब का नाम है क्या है, कविता पाठक आलोचना। कविता पाठक आलोचना के लिए इन्हें दिया गया है 29वां देवी शंकर पुरस्कार। अच्छा, अब यहां पे हम लोग दो बातें और दोहरा सकते हैं। अभी प्रभा वर्मा को किस किताब के लिए कौन सा अवार्ड, किस किताब के लिए कौन सा अवार्ड, उसके अलावा पुष्पा भारती को किस किताब के लिए कौन सा अवार्ड, उसके अलावा राम भद्राचार्य जी, ठीक है ना, राम भद्राचार्य जी, राम भद्राचार्य जी और आपके क्या कहा जाता है एक गुलजार जी को कौन सा अवार्ड दिया गया। इनको सिर्फ अवार्ड बता दो, इनके दो बताने, किस किताब के लिए कौन सा अवार्ड, किस किताब के लिए कौन सा अवार्ड। इन तीन में से देख लेना, तुमसे एक एग्जाम में पूछेगा। ये प्रभा वर्मा है, ये पुष्पा भारती है, ये राम भद्राचार्य और गुलजार जी हैं। सर राम भद्राचार्य और गुलजार जी को आप ज्ञानपीठ अवार्ड दे दीजिए, ठीक है, लीजिए ज्ञानपीठ अवार्ड 2023 जो कि 58वां था, उससे इन्हें सम्मानित कर दिया गया, ठीक, ये वाला तुमको याद आ गया। अब जरा रौद्र सात्विकम, रौद्र सात्विकम के लिए प्रभा वर्मा जी को आपके क्या दिया गया है, सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान 2023 दिया गया है रौद्र सात्विकम। और पुष्पा भारती जी को यादें यादें और यादें, ठीक है ना, यादें यादें और यादें। इस पे मैं तुम लोग को एक मजेदार बात बता रहा हूं। मेरे एक मित्र हैं, वो बड़ा चालाकी दिखा रहे थे, मेरे बगल में बैठे हुए थे। जिस दिन ये अवार्ड बटा था, वो भी थोड़ा जीएस करंट अफेयर ये सब देखते रहते हैं, तो अपने वाइफ से बात कर रहे थे घर पे, तो अब हम लोग बगल में बैठे हुए थे, तो उनको उनकी वाइफ तैयारी करती हैं, कंपटीशन की तैयारी करती हैं, तो उनको ये बोलना था कि मैं तुम्हें, मतलब मेरी पत्नी हो, बच्चे हैं, मैं अपने बच्चे पत्नी को मिस कर रहा हूं। अब शर्मा रहे थे भाई साहब, बोल नहीं पा रहे थे। अरे भाई आपकी वाइफ है, आप बात करें, बोल दीजिए। वो कह क्या रहे हैं, ऐसे घुमा के बोले, अब मैं उनका नाम नहीं लूंगा सर का, कह रहे हैं वो पुष्पा भारती को जिस किताब के लिए तुम्हें वो अवार्ड मिला है ना, वही मुझे याद आ रही है, वही मुझे याद आया। हम सोचे इतना घुमा के कौन बोलता है भाई, वो शर्मा रहे थे हम लोग के सामने बोलने से। उधर से भी रिप्लाई आया, हाँ वही वही वही। हम समझ गए क्योंकि हम 2 दिन पहले ही पढ़ाए थे, यादें यादें और यादें। हम पकड़ लिए, हम उनको इसे पकड़ के बोले तुम यही बोलना चाह रहे हो ना कि मैं आपकी या अपने वाइफ को कि तुम्हारी याद आ रही है, तो डायरेक्ट नहीं बोल सकते थे, उसको याद करवा रहे हो पुष्पा भारती की किताब वाली बात। तो करा रहे सर आप लोग थे, हम कहे पागल हो गए, अपनी वाइफ से बात करने में क्या सोच रहे हो, बोलो। तो गड़बड़ा गए, वो सोचे कोई ध्यान नहीं देगा, पुष्पा भारती की किताब याद दिलवा रहे हैं ससुर। अब तक जब भी वो हमसे मिल जाते हैं कहीं ऑफिस में ना, तो मैं बोलता और यादें यादें और यादें, ठीक है। तो पुष्पा भारती जी को यादें यादें और यादें के लिए क्या कौन सा अवार्ड मिला है सर? 33वां व्यास सम्मान मिला है, 33वां व्यास सम्मान मिला है, ठीक है। यहां से एक नंबर बनेगा लल्ला, ठीक है ना, यहां से एक नंबर बनेगा। तो आप लोग भी मैसेज करिए, पुष्पा भारती की याद आ रही है, बस फिर देखो, ठीक है ना, बस तुम्हारा अगर दोस्त होगा समझ जाएगा कि तुम्हें 33वां व्यास सम्मान मैं दे रही हूं। घर वाले देख भी ले चैट में, 33वां व्यास सम्मान दे रही है, अच्छा कोई बात नहीं, तुम अपना काम करके राइट फाइट होगा, यादें यादें और यादें, ठीक है। खैर अगले पॉइंट पे आते हैं। तो संभव है कि आपके पापा कहें मुझे प्रभा वर्मा जी की याद आ रही है, क्योंकि उन्होंने लिखा है रौद्र सात्विकम, रौद्र रूप दिखाएं क्या तुम्हें अपना, बस ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर आपको पुष्पा भारती की याद आई तो उनको प्रभा वर्मा की याद आई ना, तो रौद्र रूप देखोगे तुम लोग, फिर खेल हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। <clears throat> अगला क्या है भाई? अच्छा अवार्ड अवार्ड है, देख लीजिए एकदम खतरनाक टाइप के। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्ष्मी नारायण शेषु का हाल ही में निधन हो गया, वे कौन थे? सर ये बहुत ही अच्छे अभिनेता हुआ करते थे। हालांकि इनके अभिनय के बारे में इनका जो क्षेत्र रहा वो तमिल सिनेमा रहा, इसलिए बहुत ज्यादा हमें नहीं लगता है कि आप लोग अवेयर होंगे। तो लक्ष्मी नारायण शेषु का निधन हुआ, ये बात यहाँ पे ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। अगला पॉइंट आ जाए, निम्न में से किस देश का बीमा ब्रांड दुनिया का सबसे मजबूत बीमा ब्रांड बन गया? कुछ नहीं यहां करने की जरूरत है, अपना LIC है ना, बस वही बना है सबसे मजबूत बीमा ब्रांड LIC। जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी, खत्म।
LIC खत्म, इसमें कुछ पढ़ना ही नहीं है तुमको। बीमा के नाम पे एक ही चीज हम लोग को याद रहती है, LIC। हम लोग के गांव में जट से बोलते अरे कमा धमा रहे हो, कुछ LIC कराए हो? हाँ तो कराए हैं ना LIC, ठीक है। तो जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी सबसे मजबूत बीमा ब्रांड बनकर उभरा है, ठीक है ना, सबसे मजबूत बीमा ब्रांड बनकर LIC। अब इसमें कुछ ज्यादा तीन तूफान सोचने की जरूरत नहीं, खोपड़ी मत लगाओ, ऑलरेडी तुमको बहुत ज्यादा पढ़ना है। LIC याद है, काम खत्म है, हटाओ इसको, क्वेश्चन को हटाओ। अरे यार कितना पढ़ोगे लल्ला, घूम जाता है दिमाग ससुरा अपना। चलो, अरे यार कल तो बहुत क्वेश्चन थे ना, कल वाला रिवीजन कर लिया जाए एक बार सब लोग में। लाइक तो कर दो, कहाँ देखो सब लाइक नहीं किए हैं, दैट तरीका, इसी बात पे चाय पी के मुंह मीठा कर लें, ठीक है। अभी ठंडा हो गया, इसको हम फूंक रहे हैं। तुम लोग के चक्कर में मेरी रोज एक चाय खराब होती है। हाँ अच्छा एक बात बता रहे हैं, सही में नहाने का फायदा होता है। आज नहा के आ गए, देखो कितना चहक चहक के पढ़ा रहे हैं। कल ट्रेन से उतर के आए थे, एकदम मुरझाए मुरझाए, कोई बात है नहीं था। संदीप कुमार मिश्रा सर ऐसे ही पहले बने हैं, ठीक है। अगला purple day epilepsy, purple day epilepsy sir 26 March को, ठीक है, 26 मार्च को मनाया जाता है। किस राज्य में डोल उत्सव, डोल उत्सव सर असम में पहुंचाइए। कौन सा भारतीय सर एशिया की अरबपति राजधानी बन गया? अरे सर मुंबई, एक वोट से जीते हम लोग, संघाई को पीछे छोड़ दिए। संघ लोक सेवा आयोग में हंसा मिश्रा सर, ठीक है ना, पद पर नियुक्त की गई हैं। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स, अच्छा ऑस्ट्रेलियन, हम सोचे ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात कर रहा है। Australian Grand Prix Carlos Sainz, क्योंकि मैक्स वर्स्टेपन के गाड़ी में आग लग गई थी, सचमुच आग लग गई थी भाई। चुनाव में मदद करने के लिए भारतीय चुनाव आयोग ने कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? सर सक्षम नाम से ऐप लॉन्च किया है। Airline of the year IndiGo, बड़ी कमाल की चीज है, मस्त, टिकट भी थोड़ा सस्ता रहता है, कॉम्पैक्ट होती है लेकिन ठीक है। अगला, लुइस मोंटेनेग्रो को निम्न में से किस देश का लुइस बने हैं भैया? पुर्तगाल के। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने हाल ही में एक क्षुद्र ग्रह का नाम किसके नाम पर रखा है? सर आपके जयंत मूर्ति जी के नाम पर रखा है। पृथ्वी और चंद्रमा संचार के लिए हाल ही में किस देश ने क्वेकियाओ 2 रिले नामक उपग्रह लॉन्च किया है? सर ये सब काम चीन का है, क्यों किया? बात वही है। नरेंद्र मोदी जी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है, ठीक है ना, तो ऐसा करने वाले वो विश्व के पहले गैर भूटानी व्यक्ति बने हैं। विश्व तपेदिक दिवस सर इसको यक्षमा, टीबी, ट्यूबरकुलोसिस से होता है, बैक्टीरिया लंग्स प्रभावित होता है, 24 मार्च। जेम्स बायस को पहली वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार से सम्मानित किया गया, साथ साथ बीना अग्रवाल जी को। नियो स्टैंड नामक एक स्वदेशी इलेक्ट्रिक स्टैंड, ये सब चेन्नई वाले सर, आईआईटी मद्रास, धोनी जी की टीम है। अगला, पेरिस ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक हैं सर शरद कमल, ध्वजवाहक। निम्न में से तीसरे अंतरराष्ट्रीय पुस्तक सर इस बार शारजहां में हो रहा है, पहले शारजहां में मैच खूब होता था। अपने नागरिकों को निकालने के लिए भारत ने ऑपरेशन इंद्रावती शुरू किया हैती में।
भारत मोजाम्बिक और किस देश के बीच IMT ट्रिलेट अभ्यास का दूसरा संस्करण आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शन तंजानिया। विश्व भी, अरे विश्व क्यों, बिहार दिवस सर 22 मार्च कहां दिख रहा है? पानी दिवस भी, इसीलिए बिहारी सबको पानी पिला देते हैं। नहीं, हमारे जो बिहारी भाई बहन है पड़ जाए किसी के पीछे ना तो उसको लगे तुमको पानी पिला के छोड़ेंगे, तो इसे पानी पिला देते हैं, इसीलिए जल दिवस बिहार दिवस एक है, ठीक है। अगला पॉइंट खत्म। डबल वैलिडिटी चल रही है, जिसको लेना हो ले लेना, ठीक है ना। बस मैं इतना ही कहूंगा वो उस वाले। और देखो यार, करंट अफेयर की क्लास में आया करो, सिलेक्शन का ये एक माध्यम है, मैं निश्चित कहता हूं। Current affair plus static GK जो मेरी क्लास में आपको मिलता है उसमें रहा करें। अगर आप कोई महापैक या अपने आप को एनरोल करते हैं तो प्लीज ये मेरा कूपन कोड है Y182, इसे याद रखना। अगर आप कोई बुक या टेस्ट सीरीज लेते हैं तो Y182S का प्रयोग करें। बस मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं, क्योंकि मजा नहीं आता यार हमको, ठीक है। आप इसको देखेंगे अब बस जैसे अब आपको मैं पढ़ा रहा हूं तो आप कोई कोर्स में अपने आप को एनरोल करने जा रहे हैं तो अगर ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको उसके रेट पे मैक्सिमम ऑफ 78% 80% तक भी मिल जाएगा लगभग, और मुझे भी जानकारी रहेगी कि ये मेरा स्टूडेंट मेरे टच में आ गया, ठीक है ना। हाँ, लेकिन बुक और टेस्ट सीरीज के लिए इसी कोड के आगे एस लगा देना है। अभी चूंकि मंथ एंड चल रहा है, डबल वैलिडिटी चल रही है, आप अपने हिसाब से एसएससी का, एमटीएस का, रेलवे का, जो आपको लगे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much, अपना और अपना ध्यान देना, और फिर शाम 7 बजे मुलाकात होगी, ठीक है। तो thank you. इसकी पीडीएफ क्लास की 1 से 2 घंटे बाद करीब 11 बजे आराम से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जय हिंद, जय भारत।